भारत के लोगों ने अपने लोकतंत्र को संसत के इस नए भवन का उपहार दिया है। ये सर्फ एक भवन नहीं है। 140 करोड भारत वास्यों की आकांच्छाओं और सपनों का प्रतिबिम्ब है। ये सर्फ एक भवन नहीं है। 140 करोड भारत वास्यों की आकांच्छाओं और सपनों का प्रतिबिम्ब है। ये विश्व को भारत के द्रड संकल्प का संदेश देता हमारे लोग तंत्र का मंदीर है। अगले 25 वर्षों में संसत के इस नए भवन में बनने वाले नए कानून भारत को विक्सित भारत बनाएंगे। इस संसत में बनने वाले कानून भारत को गरीबी से बहार निकालने में मदद करेंगे। इस संसत में बनने वाले कानून देश की युवाओं के लिए महिलाओं के लिए नए अवसरों का निर्मान करेंगे। लोग सभा के स्पीकर आदर्डिय श्री ओम बिरला जी, राज सभा के उपसभापती, श्री हरिवांश जी, मानिय साउसत्गान, सभी वरिष्ट जनप्रतिनिदी, विशिष्ट अतीथी, अन्य सभी महनुभाव, और मेरे प्यारे देश वास्यों, हर देश की विकास यात्रा में, कुछ पल ऐसे आते हैं, जो हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं, कुछ तारीखें, समय के ललाट पर, इतिहास का अमीट हस्ताक्षर बन जाती हैं, आज 28 मैं, 2023 का ये दीन, ऐसा ही शुब अवसर है, देश आजहादी के 75 बर्ष होने पर, अमरित महोत्सों बना रहा है, इस अमरित महोत्सों में, भारत के लोगों ने, अपने लोकतंत्र को, सउंसत के इस नए भवन का उपहार दिया है, आज सुब्य ही, सउंसत भवन परिसर में, सर्व पंथ प्रार्षना हुई है, मैं सभी देश वाचियों को, भारतिय लोकतंत्र के, इस स्वनिम ठ्षन की, बहुत बहुत बधाई देता हुई, साथियों, ये सिर्फ एक भवन नहीं है, एक सो चालीस करोड भारत वाचियों की, आकांच्छाओं, और सपनों का प्रतिबिम्ब है, ये विश्व को, भारत के द्रड संकल्प का, संदेश देता, हमारे लोकतंत्र का मंदीर है, ये नया संसत्भवन, योजना को यथार्त से, नीती को निर्मान से, इच्छा शक्ती को, क्रिया शक्ती से, संकल्प को, सिद्धी से जोडने वाली, एहम कड़ी साबित होगा, ये नया भवन, हमारे स्वातंत्रता सेनानियों के सपनों को, साकार करने का माध्यम बनेगा, ये नया भवन, आत्म निर्वर भारत के, सुर्यो दैका साक्षी बनेगा, ये नया भवन, विच्शिद भारत के संकल्पों की, सिद्धी होते हुए देखेगा, ये नया भवन, नूतन और पुरातन के, सह अस्तित्व का भी आदर्शा है, साथियो, नए रास्तों पर चल कर ही, नए प्रतिमान गड़े जाते हैं, आज, नया भारत, नए लक्ष तय कर रहा है, नए रास्ते गड़ रहा है, नया जोश है, नया उमंग है, नया सफर है, नई सोच है, दिशा नहीं है, दरश्टी नहीं है, संकल्प नया है, विश्वास नया है, और आज, आज फिर एक बार, पूरा विश्वा, भारत को, भारत के संकल्प की दड़ता को, भारत वासियों की प्रकरता को, भारतिय जनशक्ति की जीजी विशा को, आदर और उमीद के भाव से देख रहा है, जब भारत आगे बढ़ता है, तो विश्वा आगे बढ़ता है, संसत का ये नया भावन, भारत के विकास से, विश्व के विकास का भी आहवान करेगा, साथियों, आज इस आइतिहासिक अउसर पर, कुछ देर पहले, संसत की इस नई इमारत में, पवित्र सेंगोल की भी स्थापना हुई है, महांच चोल सामराज्य में, सेंगोल को, कर्तव्य पत्का, सेवा पत्का, राश्ट्र पत्का प्रतीक माना जाता था, राजा जी, और आदिनम के संतों के मार दर्शन में, यही सेंगोल, सत्ता के हस्तान तरण का पत्क बना था, तमिल नाडू से विशेश तोर पर आये हुए, आदिनम के संत, आज सुबह, संसद भवन में हमें आशिरवाद देने उपस्तित हुए थे, मैं उन्हें पुना स्रद्धापुरवक नमन करता हूँ, उनके ही मार दर्शन में, लोक सभा में, यह पवित्र सेंगोल स्थापित हुआ है, पिछले दिनों, मिडिया में, इसके इतिहास से जुड़ी बहुत सारी जानकारी उजागर हुई है, मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन मैं मानता हूँ, यह हमारा सोभाग्य है, कि इस पवित्र सेंगोल को हम, उसकी गरिमां लोटा सके हैं, उसकी मान मर्यादा लोटा सके हैं, जब भी इस संसद्धवन में कारवाई शुरू होगी, इस एंगोल हम सभी को प्रेणा देता रहेगा, साथियों, भारत एक लोगतंत्री ग्रास्त्र ही नहीं, बल्कि लोगतंत्र की जननी भी है, मदर अब डेमोक्रेसी भी है, भारत आच वैश्विक लोगतंत्र का भी बहुत बड़ा आधार है, लोगतंत्र हमारे लिए सिर्फ एक व्यवस्ता नहीं, एक संस्कार है, एक विचार है, एक परंपरा है, हमारे वेद हमें सभाओं और समित्यों के लोगतंत्रिक आधर सिखाते हैं, महाभारत जैसे ग्रंत्रों में गणों और गणतंत्रों की व्यवस्ता का उलेट मिलता है, हमने वैशाली जैसे गणतंत्रों को जी कर दिखाया है, हमने भगवान बस्वेस्त वरगे अनुपव मंटपा को अपना गवरों माना है, तमिल नाडु में मिला नौसो इस्वी का सिलालेग आज भी हर किसी को हरान कर देता है, हमारे लोगतंत्र ही हमारी प्रेणा है, हमारा संबीदान ही हमारा संकल्प है, इस प्रेणा इस संकल्प की सबसे स्रेष्ट प्रतिनिती अगर कोई है तो यह हमारी संसद है, और यह संसद देश की जिस सम्रिद्ध संस्कृति का प्रतिनित्व करती है, उसका उद्गोश करती है, शेते निपध्य मानस्य, शेते निपध्य मानस्य, चराती चर्त भगह, कहने का ताथ पर यह, जो रुख जाता है, उसका भाग्य भी रुख जाता है, लेकिन जो चलता रहता है, उसी का भाग्य आगे बढ़ता है, बुलन्दियों को चुपता है, और इसलिए चलते रहो, चलते रहो, गुलामे के बाद, हमारे भारत ने, बहुत कुछ खोकर, अपनी नई यात्रा शुरू की थी, वो यात्रा, कितने ही उतार चड़ाओं से होते हुए, कितनी ही चुनोतियों को पार करते हुए, आजहादी के अमरितकाल में प्रवेश कर चुकी है, आजहादी के अमरितकाल विरासत को सहेचते हुए, विकास के नए आयाम गड़ने का अमरितकाल है, आजहादी के अमरितकाल देश को नई दिशा देने का अमरितकाल है, आजहादी के अमरितकाल अनन्त सपनों को, असंख्या कांछाओं को पूरा करने का अमरितकाल है, इस अमरितकाल का अवान है, मुक्त मात्र भूमी को नवीन पान चाहिए, नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए, मुक्त गीत हो रहा, मुक्त गीत हो रहा नवीन राग चाहिए, नवीन पर्व के लिए, नवीन प्राण चाहिए, और इसलिए भारत के भविश्य को उज्वल बनाने वाली, इस कार्यस्थली को भी उतना ही नवीन होना चाहिए, आधूनिक होना चाहिए, साथियों एक समय था है, जब भारत दुनिया के सबसे समर्द और वैबवशाली राष्ट्रों में गिना जाता था, भारत के नगरों से लेकर महलों तक, भारत के मंदिरों से लेकर मुर्तियों तक, भारत का वास्तू, भारत की विशेजग्यता का उद्गोश करता था, सिंदू सब्विता के नगर नियोजन से लेकर, मौर्य कानिन स्थब्ब और तुपों तक, चोल शासकों के बनाएं, भग्य मंदिरों से लेकर, जलाशयों और बड़े बांधों तक, भारत का कौशल विश्व भर्थ से आने वाली यात्रियों को हैरान कर देता था, लेकिन, सैकडो साल की गुलामी ने, हम से हमारा गौरव छीन लिया, एक ऐसा भी समय आ गया, जब हम दूसरे देशों में हुए निर्मार को देखकर, मुग्द होने लग गए, 21 सदी का नया भारत, बुलंद होसले से बरा हुआ भारत, अब गुलामी की उस सोच को पीछे छोड़ रहा है, आज भारत, प्राचीन कला के उस गवरोशाली धारा को, एक बार फीर, अपनी तरफ मोड रहा है, और संसत की ये नई इमारत, इस प्रयास का जीवन्त प्रतीक बनी है, आज नए संसत भावन को देखकर, हर भारतिय गवरोव से भरा हुआ है, इस भावन में विरासत भी है, वास्तु भी है, इसमें कला भी है, कौशल भी है, इसमें संस्क्रिती भी है, और संविधान के स्वर भी है, आप देख रहे हैं कि लोग सभा का आमत्रिक हिस्सा, यहां भी देखिए, यहां भी देखिए, राष्ट्य पच्छी मोर पर आधारी थै, राज सभा का आंत्रिक हिस्सा, राष्ट्य फूर कमल पर आधारी थै, और संसत के प्रांगन में हमारा राष्ट्य व्रुक्ष बर्गद भी है, हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों की जो विवितता है, इस दे भवन ने उन सब को समाहित किया है, इसमें राजस्थान से लाए गए गरिनाईट और बल्वा पत्थर लगाए गए, ये जो लकड़ी का काम आप देख रहे हैं न, वो महराष्ट से आई हैं, यूपी में बदोही के कार्योगरों ने इसके लिए अपने हाथ से कालिनों को बूना है, एक तरह से इस भावन के कण कण में हमें एक भारत, स्रेष्ट भारत की भावना के दर्शन होगे, साथियों, सउसत के पुराने भावन में सभी के लिए अपने कार्यों को पूरा करना कितना मुश्किल हो रहा था, यह हम सभी जानते हैं, टेक्नोलोजी से जुड़ी समस्याएं थी, बैठने की जगह से जुड़ी चुनवती थी, इसलिए ही बीते डेड़ दो दसकों से यह चर्चा लगातार हो रही थी, कि देश को एक नए संसद भवन की आवश्क्ता है, और हमें यह भी देखना होगा, कि आने वाले समय में सीटों की संख्या बढ़ेगी, संसदों की संख्या बढ़ेगी, वो लोग कहां बैठते हैं, और इसलिए यह समय की मांग थी कि संसद की नई इमारत का निर्मान किया जाए, और मुझे खुशी है कि भग्वे इमारत आधुनिक सुविधाओं से पूरी तरह लेशा है, आप देख रहे हैं कि इस समय भी इस हॉल में सूरज का प्रकाश सीधे आ रहा है, बिजली कम से कम खर्च हो, हर तरब लेटेस्ट टेकनोलोजी वाले गैजेट्स हो, इन सभी का इसमें पूरा ध्यान रखा गया है, साथियों, आज सुबह ही मैं इस समसद भवन को बनाने वाले स्रमिकों के एक समू से मिला हूँ, इस समसद भवन ने करीब साथ हजार स्रमिकों को रोजगार देने का भी काम किया है, उन्होंने इस नई इमारत के लिए अपना पसीना बाहाया है, मुझे खुशी है कि इनके स्रम को समर्पित, एक डिजिटल गैलेरी भी सौंसद में बनाई गई है, और विश्व में साइड ये पहली बार हुआ होगा, समसद के निर्माण में अब उनका योगदान भी अमर हो गया है, साथियों कोई भी एक्सपर्ट अगर पिछले नव वर्षों का आकलन करे तो पाएगा कि ये नव साल भारत में नव निर्माण के रहे हैं, गरीब कल्याण के रहे हैं, आज हमें समसद की नई इमारत के निर्माण का गर्व हैं, तो मुझे पिछले नव साल में गरीबों के चार करोर घर बनने का भी संतोष हैं, आज जब हम इस भव्य इमारत को देखकर अपना सर उचा कर रहे हैं, तो मुझे पिछले नव साल में बने ग्यारा करोर सोचालयों का भी संतोष हैं, जिनोंने महिलाओं की गरीमा की रक्षा की उनका स्वर मुचा कर दिया, आज जब हम इस संसत भवन में सुविधाओं की बात कर रहे हैं, तो मुझे संतोष है कि पिछले नव साल में हमने गावों को जोड़ने के लिए चार लाग किलोमिटर से भी जादा सड़कों का निर्मान किया, आज जब हम इस इको फ्रेंडली इमारत को देखकर खुश है, तो मुझे संतोष है कि हमने पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए पच्चास हजार से ज़्यादा अमरुत सरोवरों का निर्मान किया है, आज जब हम इस नए संसच भवन की लोग सभा और राज सभा को देखकर उत्सों मना रहे हैं, तो मुझे संतोष है कि हमने देश में तीस हजार से ज़्यादा नए पंचायज भवन भी मनाए हैं, यानि पंचायज भवन से लेकर संसच भवन तक हमारी निष्टा एक ही है, हमारी प्रेणा एक रही, देश का विकास, देश के लोगों का विकास, साथियों, आपको ध्यान होगा, पंद्रा अगस को लाल कीले से मैंने कहा था, यही समय है, सही समय है, हर देश के इतिहास में, ऐसा समय आता है, जब देश की चेतना, नए सिरे से जागरत होती है, भारत में, आजादी के पचीज साल पहले, आजादी के पचीज साल पहले, ऐसा ही समय आया था, गांदी जी के, असयोग अंदोलन ने, पुरे देश को, एक विश्वास से भर दिया था, गांदी जी ने, स्वराज के संकल्प से, हर भारत मासी को जोड दिया था, ये वो दोर था, जब हर भारतिय, आजादी के लिए, जी जान से जुड गया था, इसका नतीजा हमने, 1947 में, भारत की आजादी के तौर पर देखा, आजादी का ये अम्रित काल भी, भारत के इतिहास का ऐसा ही पड़ाव है, आज से पतीज साल बाद, भारत अपनी आजादी के सो वर्ष पूरे करेगा, हमारे पास भी पचीज वर्ष का अम्रित काल खंड है, इन पचीज वर्षों में हमें मिलकर, भारत को विक्सित राश्ट बनाना है, लक्ष बड़ा है, लक्ष कठीन भी है, लेकिन हर देश्वासी को आज इसके लिए जी जान से जुटनाई है, नए प्रन लेने हैं, नए संकल्प लेने हैं, नए गती पकड़नी हैं, और इतियाद गवाह है, कि हम भारतियों का विश्वास सिर्फ भारत तक ही सिमित नहीं रहता, हमारी आजादी की लड़ाई ने दुनिया के बहुत सारे देशों में उस समय एक नई चेतना जागरित कर दी थी, हमारी आजादी की लड़ाई से भारत तो आजाद हुआ ही, साथ ही कई देश आजादी की राह पर चल पड़े, भारत के विश्वास ने दूसरे देशों के विश्वास को सहारा दिया था, और इसलिए भारत जैसा विविद्वता से भरा देश, इतनी बड़ी आबादी वाला देश, इतनी सारी चुरोंतियों से लड़ने वाला देश, जब एक विश्वास के साथ आगे बढ़ता है, तो इससे दुनिया के अनेक देशों को प्रेणा भी मिलती है, भारत की हर सफलता आने वाले दिनों में दुनिया के अलग-अलग भूभाग में, अलग-अलग देशों की सफलता के रूप में प्रेणा का कारण बनने वाली है, आज़े दी भारत तेजी से गरीबी दूर करता है, तो ये कई देशों को गरीबी से बाहर आने की प्रेणा भी देता है, भारत का विक्सित होने का संकल्प कई और देशों का संबल बनेगा, इसलिए भारत की जिम्मेदारी और बड़ी हो जाती है, और साथियों, सफलता की पहली शर्थ, सफलता की पहली शर्थ, सफल होने का विश्वास ही होती है, ये नया संसद भावन, इस विश्वास को नई बुलंदी देने वाला है, ये विक्सित भारत के निर्मान में, हम सभी के लिए नई प्रेणा बनेगा, ये संसद भावन, हर भारती के कर्तब यभाव को जागरित करेगा, मुझे विश्वास है, इस संसद में, जो जन प्रतिनिती बैठेंगे, वे नई प्रेणा के साथ, लोग तंत्र को नई दिशा देने का प्रेयास करेंगे, हमें नेशन फस्ट की भावनाचे आगे बढ़ना होगा, इदम राष्टाय, इदम नमबा, हमें कर्तब्यपत को सर्वो परी रखना होगा, कर्तब्यम एव, कर्तब्यम, और कर्तब्यम न कर्तब्यम, हमें अपने व्यहवार चे उदाहन प्रस्थूत करना होगा, यद यदा चरती स्रेष्ट, तत देव इतरोजन हो, हमें निरंतर खुद में सुधार करते रहना होगा, उद्धरेत आत्मना, आत्मा नानम्न, हमें अपने नए रास्ते खुद बनाने होगे, अपदीवो भवा, हमें खुद को खपाना होगा, तपाना होगा, तपसों ही परम्नास्ती, तपसा बिंदते महतर, हमें लोग कल्यार को ही अपना जीवन मंत्र बनाना होगा, लोग ही तम मम करनेयम, जब सौंसत के इस नए भवन में हम, अपने दाईत्वों का इमानदारी से निर्वहन करेंगे, तो देश्वाश्यों को भी नई प्रेना मिलेगे, साथ क्यों, दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र को, यह नई संसत, एक नई उर्जा, और नई मजबूती प्रदान करेंगी, हमारे स्थ्रमिकों ने, अपने पसीने से, इस संसत भवन को इतना भव्य बना दिया है, अब, हम सभी संसतों का दाइत्व है, कि इसे, अपने समर्पन से, और ज़्यादा दिव्य बनाएंगे, एक राष्ट के रुप में, हम सभी, एक सो चालीस करोर भारतियों का संकल्प ही, इस नई संसत की प्राण प्रतिष्टा है, यहां होने वाला हर निड़े, आने वाली सद्यों को सजाने समवारने वाला है, यहां होने वाला हर निड़े, आने वाली पीडियों को ससक्त करने वाला होगा, यहां होने वाला हर निड़े, भारत के उजविस भविश्य का आधार बनेगा, गरीब, दलीत, पिछडा, आदिवासी, दिव्यांग, समाज के हर वंचित परिवार के ससक्त करन का, वंचितों को वरियता का रास्ता यही से गुजरता है, इस नए संसत भवन की हर इट, हर दिवार, इसका कान-कान, गरीब के कल्याण के लिए समर्पी था, अगले पचीस वर्थों में, संसत के इस नए भवन में बनने वाले नए कानून, भारत को विक्षित भारत बनाएंगे, इस संसत में बनने वाले कानून, भारत को गरीबी से बहार निकालने में मदद करेंगे, इस संसन में बनने वाले कानों देश की युवाओं के लिए महिलाओं के लिए नए अवसरों का निर्मान करेंगे मुझे विश्वास है संसन का ये नया भवन नए भारत के स्रजन का आधार बनेगा एक सम्रुद्य ससक्त और विक्सित भारत निती नयाय सत्य मर्यादा और कर्तव्य पत्पर और ससक्त होकर चलने वाला भारत मैं समस्त भारत वास्यों को नए संसद्भवन की फिर से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ झालने झालने वालने 13 ताह भारत रजने तो हमस्ते है laugh झालने प्रौ। क्योंक्रमल नए स्ट्पर चीलसयोंस इपका घवतः हो south